आज मैं आपको मोहनी एकादेशी की व्रत कथा की महिमा को सुनाने जा रहा हूँ मोहनी एकादेशी व्रत करने से जीवन के समस्त कष्टों का निवारन होता है पापों का विलय होता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है आईए कथा की ओर बढ़ते हैं बोलो जै स्रीहरी कल युग में उधार का तुमको मार्ग बताता हूँ पावन कथा सुनाता हूँ मोहनी एकादेशी की तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ पावन पतित महावरत का मैं सार बताता हूँ मैं तो कथा सुनाता हूँ कल युग में उधार का तुमको मार्ग बताता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये चता है बड़ी मामान सब सुनों लगाते जान इस चता दी है पहचान फिले भूमांगा वर्दान मात सरस्वति के चरनों में लगा के अपना ध्यान कथा लिखू मैं एक दशी की पावन पतित महार् सरस्वती नदी के टट पर भत्रावती नगरी अतिरमडीक अस्थली थी जो स्वर्ग से है उत्री खुश हाली से भरा राज था राजा था ध्रित नाभू सारे नगर में हसी खुशी का फैला था उल्लास उसी नगर में वैश एक था जो था बड़ा धनवान उसके हदय में बस ते थे बस स्री विश्नु भगवान सुनो ध्यान से भग को आगे कथा बढ़ाता हूँ पावन कथा सुनाता हूँ मोहिनी एका दशी कि तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी महान जब सुनों लगाते जार इस कथा की है पहचार दिल भूमा का वर्दार पाँच पुत्रों का पिता वैश था गर्ब की थी ये बात हर दिन उसके घर होती थी खुशियों की बरसा स्रेव विश्नु जी की भगती में दूबा रहता था प्रत दिन नियम से विश्नु जी की पूजा करता था धर्म कर्म में आगे रहता करता प्रत दिन दान बड़ी अधर में निकली लेकिन उसकी बड़ी संता जुआ खेलना मदिरा पीना रोज कथा ये काम सुबा बिताए मदिरा घर में वैशिक घर पेसा वैशिक वेटे का तुमको इतिहास बताता हूँ पावन कथा सुनाता हूँ मोहिनी ये कादशी की तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी महार कम सुनों लगाते जार इस गतानी है पहचार निले मुहमा का वर्दा सारे नीच कर्मों करता रखता साथ कुसंग मात पिता और भाई सारे हो गए उससे तर बार बार उसको समझा के घर वाले गए हार एक रोज फिर मात पिता ने मन में किया विचार सीने पे पत्थर रख करके दोनों ने ततकार थोड़ा धन आभू सड़ दे के घर से दिया निकार कामी शराबी और ताम सी घर से चला गया मात पिता भाई से अपने लड़के चला गया इसके आगे क्या होता है वो बतलाता हूँ पावन कथा सुनाता हूँ मोहिनी ये कादशी कि तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी मामार कम थुनों लगाते जार इस कथाती है पहचार धिल मुरुमा का वर्दार मौज मनाई उस बेटे ने जब तक धन था पास चंद दिनों में कर डाला था धन का सत्यानास बड़े ऐश में गुजरे कुछ दिन जब कुछ रहा नसेस अब क्या खाए कहां पे ठहरे चिन्ता हुई विशेस भूखा प्यासा रहने लगा ना पास रही कौडी चोरी कीलत लग गई उसको करने लगा चोरी रात में जाके चोरी करता दिन में करता मोज नारी मदिरा जुआ में डूबा रहता हर रोज पकड़ा गया जिस रोज हुआ क्या वो समझाता हूँ पावन कथा सुनाता हूँ मोहिनी ये कादशी की तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी महार जब सुनों लगाते जार इस कथा दिन है पहचार दिल्वों मांगा वर्दार चोरी करते हुए एक दिन उसको पकड़ लिया हाथ पाउं जन्जीरों में है उसका जकड़ लिया चार सिपाही खीचिक उसको ले आए दरबार राजा के आदेश पे उसको खूब लगाई मार महाराज ने सजा सुनाई उसे तुरंतत काल पहले मारा कोडों से फिर राज से दिया निकाल राज से बाहर छोड़ाए है किसी जंगल में जाकर जिंदा रहूंगा जंगल में अब कैसे क्या खाकर सोच रहा था मन में यही मैं सत्य बताता हूँ पावन कथा सुनाता हूँ मोहिनी एका दशी कि तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी महाँ जब सुनों लगाते जाँ इस कथा की है पहचाँ भूख लगे तो पश पच्छी को मार मार खाए रात ढले तो पेड़ के नीचे लेट के सो जाए जिन्दा रहने की खातिर वो करता रोज सिकार मन में सोचता था वो ऐसे जीना है बेकार मिला शकार उसे ना एक दिन भूखा सोया वो अपनी करनी के उपर जी भर के रोया वो सारी रात उस नींद नाई बैठा रहा उदास अगले दिन जा पहुचा वो कौंडिल्यर सी के पास क्या बोला वो रिशी राज से वो बतलाता हूँ फावन कथा सुनाता हूँ मोहिनी एका दशी की तुमको कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथान है बड़ी महार तक सुनों लगाते जार इस कथान है पहचार दिल्यर मुहमा का वर्दार रिशी के आस्रम पहुच के पापी जोड़ी के बोला हात रिशी राज जी मैंन किये हैं बड़े बड़े अपरार पापी बड़ा हूँ नीच बड़ा हूँ करता हूँ सुनिकार सिर के उपर पाप उठा कर जीना है दुश्वाँ बहने लगी आँखों से धारा मुह से न फूटे बोल कैसे मिले पाप से मुक्ती पाप किये अंतोल सच बोलू मैं रिशी राज कर्मों का सताया हूँ कोई उपाए बता दो मुनिवर शरण में आया हूँ क्या कहते हैं रिशी राज वो सुनो सुनाता हूँ मैं तो कथा सुनाता हूँ मोहिनी एक आदशी कि तुम को कथा सुनाता हूँ मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी महार कम सुनो लगाते जार मोहिम ये कादशी जो बैशाक में पढ़ती है उसका व्रत करने से हर दुख व्यादा कटती है शुकल पग्ज में पढ़ती है एक उत्तम एक दशी पाप मुक्त करती है ये सर्वोतम एक दशी सध्धा से व्रत पालन करना मन से करना ध्यान सिरी हरी जी की किरपा से होगा हर कल्या मोहिन येक आदशी का व्रत करता है वैश कुमार पाप दोश से हो जाता है पापी का उठा अंत गया वो सवर्ग लोक में सत्य बताता हूं मैं तो कथा सुनाता हूं मोहिनी एका दशी कि तुमको कथा सुनाता हूं मैं कथा सुनाता हूं ये कथा है बड़ी महार, जब सुनों लगाते जार, इस कथानी है पहचार, दिल भूमा का वर्दार एक आदशी की पावन महिमा सबसे उत्तम है, उत्तम कहना अनुचित होगा, अतिशर वो तम है जो भी एक आदशी की व्रत का पालन करता है, सुखवे भौधन धाने से उसका आंगन भरता है उसके उपर स्री विश्णू की केपा होती है, संकट आता नहीं खुशी की वर्सा होती है मोहिनी एक आदशी की भगतो महिमा है न्यारी, किस्मत में जखडी जनजीरे कट जाए सारी कथा लिखे सुख देव डियस पाल गा के सुनाता हूँ, मैं गा के सुनाता हूँ मोहिनी एक आदशी की तुमको कथा सुनाता हूँ, मैं कथा सुनाता हूँ ये कथा है बड़ी महान सब सुनों लगाते जान इस कथा की है पहचान दिले मुहमा का वर्दान